कौन थी वो? मैं आच मेने की प्रेगनेंट थी और अपनी डिलीवरी के लिए अपने माई की गई थी माने मुझे फोन पर बताया घर के पीछे की तरफ जो खाली जमीन थी ना वहाँ पर एक नया कमरा बनवा लिया है इतने सालों की बाद जैसी ही अपने घर में कदम रखा कुछ अलग सा लगा मा ये घर के पीछे की तरफ नया कमरा बनवाने की क्या ज़रूरत थी? अरे बिटा घर के पीछे दूर दूर तक खाली जमीन है तेरे पापा को कई दिनों से लग रहा था कि यहाँ पर एक कमरा बनवा लेंगे तो ताजा हवा मिल जाया करेगी अब तू ये सब छोड़ और चल जल्दी से दूर पी ले मा मैं थोड़ी दिर में पी लूँगी आप सोजाओ मैंने दूद का गिलाज उठा कर उस खिड़की में रख दिया पता नहीं कब आँख लग दी अचानक से खिड़की के पल्लों के खड़कने की तेज आवाज आई दूद का गिलाज धडाम से जमीन पर आगिरा जमीन पर गिरते ही दूद का रंग लाल हो चुका था मैंने खिड़की से जांकर बाहर देखा चारों तरफ धुख अंधेरा था उस अंधेरी की तरफ से कुछ आवाजें आ रही थी जैसे छूटे बच्चे आपस में खिल खिला कर मस्ती कर रहे हूँ इतनी रात को इतने गंगोर अंधेरे में बच्चों की आवाज कैसे आ रही है घड़ी में वक्त देखा तो ठीक बारा बजे थे देखकर मैं सन रह गई बुरी आत्मा और भोतों की कई कहानिया मैं सुन चुकी थी वक्त भी कुछ ऐसा ही था उपर से मैं प्रेगनेंट सुना था की ऐसे वक्त में अक्सर बुरी आत्माय औरतों का पीछा करती है तो क्या मेरी पीछी भी पसीने से तर बतर बड़ी मुश्कित से जैसे कांपते हाथों से मैंने उस खिड़की को बंद किया जल्दी से जल्दी उस कमरे से बाहर निकल कर मा के पास जाने के बारे में सोचा लेकिन जैसे ही दर्वासी की तरफ बल्टी लगा कोई साया हवा की स्पीर से दर्वासक की सामने से गुजर गया मेरे गली में अटक कर रह गई मैं सोड से चीक कर मा को बलाना चाहती थी लेकिन वो आवास खुद मेरे कानों तक नहीं पहुच पा रही थी तो मा तक कैसे पहुचती खिड़की के पल्ली एक बार फिर देजवा के जुटे से ध्राम करके पुद गया और पूरी ताकत से मैं चीक पड़ी जानती थी मेरी चीक की आवास सुनकर कुछ ही सेकंड में मा वहां पहुच जाएगी लेकिन ऐसा कुछ हुआ ही नहीं मेरा कलेजर डर के मारे भटा जा रहा था आखिर मा ने मेरी आवास क्यों नहीं सुनी इतनी गहरी नीन में तो मा कभी नहीं सोती ठीक पीछे खुली हुई वो खिड़की मुझ में इतनी ताकत नहीं बची थी कि मैं पलट कर उस तरफ देख पी सकूँ हवा का एक संसनाता हुआ जोका उसी वक्त मेरे कानों से आकर टकराया लगा जैसे किसी ने दबी हुई आवास में दीरे से मुझ से कहा चलिज़ो यहां से मैंने दोनों हाथ अपने कानों पर रख लिये और एक बार फिर ताकत लगाकर जोर से चीखने की कोशिश की माँ पापा मेरी आवाज उस कमरे की दिवारों से टकरा कर वापस मुझे ही सुनाई दे रही थी जितनी ताकत के साथ मैंने चीखने की कोशिश की थी कुछी देर बाद उससे कहीं ज्यादा तेज और दर्दनाक चीख मुझे सुनाई देने लगी कि आवाज चीख मेरे पीचे गिड़की से आ रही थी वो आवाज मेरे कानों में पिगलते हुए लोहे की तरह गिर रही थी उन आवाजों में हैवानियत थी वो आवाजी किसी इंसान की नहीं है इतना मैं समझ चुकी थी काप रहे हाथों से मैंने अंधेरे में कुछ ढूडने की कोशिश की तभी अचानक मेरा हाथ बैट पर रखी टॉर्श पर पड़ा किसी तरह ताकत लगाकर टॉर्श का बटन आउन किया लेकिन ये क्या सामने दर्वासे पर त्रीन छोटी लड़कियां खड़ी हुई थी उनके हाथ में स्टिल के चम-चमाते हुए चाकू थी मैं घबराकर लड़ खड़ाई और पीछे के तरह अटी लेकिन तब तक वो मेरे पास आ चुकी थी उनकी गरगन टेड़ी थी और उनके हाथों के वो चाक्ल मेरे पेट को निशाना बनाने को तहीं हाँ मैं जोर सची की नई छोड़ दो मेरे बच्चे को मन बारो बारो जोड़ दो मेरे बच्चे को